दोस्तों जब तक आपके वीडियो का सीटीआर और ऑडियंस रिटेंशन सही नहीं रहेगा ना, तब तक आपके वीडियो पर बिल्कुल भी व्यूज नहीं आएगा। आप कितना भी अच्छा वीडियो बना लो, सारा का सारा सेटिंग लगा लो, हर एक ट्रिक लगा दो, लेकिन फिर भी आपके वीडियो पर व्यूज आएगा ही नहीं। बस आपको दो चीजें को सही करना पड़ेगा, एक सीटीआर और दूसरा ऑडियंस रिटेंशन। दोनों चीजें को सही कर लोगे ना तो पक्का आपके हर एक वीडियो पर व्यूज आना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। बस आपको दोनों चीजों को सही करना पड़ेगा। आज के इस वीडियो में आपको ये बताऊंगा कि आप कैसे करके अपना सीटीआर और ऑडियंस रिटेंशन दोनों को मेंटेन कर सकते हो, क्योंकि आपका जो व्यूज का ग्राफ होता है ना, आपका जो व्यूज होता है ना, वो सिर्फ दोनों चीज पर मैटर करता है। आपका सीटीआर और ऑडियंस रिटेंशन दोनों ही चीज पर आपका व्यूज मैटर करता है। दोनों चीज सही रहा तो आपका व्यूज ऑटोमेटिक आएगा, आपको कुछ नहीं करना है, ना ही कोई ट्रिक लगाना है, ना ही कोई सेटिंग करना है, बस आपको दोनों चीजों को मेंटेन कर लेना है। तो इस वीडियो में आपको पूरी तरीके से बताऊंगा कि कैसे आप सीटीआर और ऑडियंस रिटेंशन दोनों चीज को मेंटेन कर सकते हो। देखो, कम से कम आपको अपने हर एक वीडियो पे सीटीआर टेन परसेंट प्लस रखना पड़ेगा। आप कोई भी वीडियो को अपलोड करोगे ना तो उसका सीटीआर जाके चेक करना, इंप्रेशन क्लिक थ्रू रेट, ठीक है, कम से कम टेन परसेंट होना चाहिए। लेकिन आप में से नाइन्टी परसेंट लोगों का पांच परसेंट भी नहीं होता होगा, ठीक है। टेन परसेंट रखना चाहिए, लेकिन पांच परसेंट भी आपका नहीं आता होगा। तो टेंशन मत लो, बस वीडियो को देखो, डेफिनेटली आपका सीटीआर हाई हो जाएगा। क्या करना पड़ेगा वही मैं आपको बताऊंगा, कैसे करके आपको अपना सीटीआर को मेंटेन करना है, हाई रखना है, और कैसे करके अपने ऑडियंस रिटेंशन को भी बढ़ाना है। दोनों चीज आपको इसी वीडियो में बताऊंगा। ये वीडियो बहुत ज्यादा कमाल का होने वाला है, ठीक है। अगर आप इस वीडियो को कंप्लीट देखते हो और हर एक स्टेप को फॉलो करते हो ना, तो आपको कभी भी views kaise badhaye इस टॉपिक के ऊपर कोई अदर वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि सिर्फ दो ही चीज पे मैटर करता है। मैं आपको क्लियर बता दिया हूँ, सीटीआर सही करो, ऑडियंस रिटेंशन सही करो, दोनों चीज सही हो जाएगा तो ऑटोमेटिक आपका व्यूज आना स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए सब कुछ आपको एक एक करके बताता हूँ कि कैसे कैसे करके आपको सब कुछ मेंटेन करना है और कौन कौन सी चीजें को आपको अपने वीडियोस पे अप्लाई करना है ताकि दोनों चीज ऑटोमेटिक मेंटेन हो जाए। तो बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, चलिए बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ। लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि मैं डेली एक चैनल का प्रमोशन बिल्कुल फ्री में करता हूं, जिसके लिए आपको इस वीडियो को एक लाइक करना है, चैनल पर नहीं हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और साथ ही बेल आइकन को भी ऑल पे क्लिक कर लेना है। और इतना ही नहीं, आपको वीडियो में कोई भी एक प्यारा सा कमेंट कर देना है, क्योंकि हम कमेंट पिकर से ही विनर निकालते हैं, जिसका भी कमेंट हाईलाइट हो जाता है ना, सिंपली उसके चैनल का प्रमोशन बिल्कुल फ्री में कर देते हैं, ठीक है। तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लेना और कोई भी प्यारा सा कमेंट कर देना। तो दोस्तों चलिए अब बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ। दोस्तों सबसे पहला बात आता है सीटीआर का, ठीक है, क्लिक थ्रू रेट, मतलब ऑडियंस कितना हमारे वीडियो के ऊपर क्लिक कर रहे हैं। सीटीआर काउंट ऐसे होता है, मान लीजिए आपके कोई वीडियो को 100 लोगों के पास भेजा जाएगा, ठीक है, मान लीजिए आपके वीडियो का इंप्रेशन 100 आया तो 100 में से जितने परसेंट लोग क्लिक करेंगे ना उतना आपका सीटीआर आ जाएगा। अगर YouTube आपके वीडियो को 100 लोगों के पास भेजा और 100 में से कम से कम 4-5 लोग क्लिक किए तो आपका सीटीआर 4-5 रहेगा। तो उसी प्रकार से आपका परसेंटेज नापा जाता है कि आपकी वीडियो कितने लोगों के पास भेजा गया और जितने लोगों के पास भेजा जाएगा ना उनमें से कितने परसेंट लोगों ने आपके वीडियो के ऊपर क्लिक किया है, ठीक है। अगर आपके वीडियो को 100 लोगों के पास YouTube भेजता है और 100 में से अगर आपके वीडियो को 10 लोगों ने क्लिक कर दिया ना तो समझ लो आपका सीटीआर ठीक ठाक है, क्योंकि सीटीआर कम से कम 10% होना चाहिए अभी के टाइम पे, तभी जाके आपका थोड़ा बहुत मतलब व्यूज इंक्रीज हो जाएगा। 10% आपको मेंटेन करना ही पड़ेगा। तो कैसे मेंटेन होगा वही मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में, और साथ ही ऑडियंस रिटेंशन को भी कैसे मेंटेन करना है वो भी आपको बताऊंगा, ठीक है।
तो देखो सीटीआर डाउन होने का दो कारण है, एक तो आपका थंबनेल अच्छा नहीं रहेगा, या तो आपका थंबनेल थोड़ा क्लिकेबल टाइप का, या तो क्लिकबेट थंबनेल नहीं होता होगा। देखो बहुत सारे लोग वीडियोस बनाते हैं, कोई चीज़ के ऊपर वीडियो बनाते हैं, जैसे कि नॉर्मली क्या बना देते हैं कि पनीर की सब्जी कैसे बनाएं, तो सिंपली वो क्या करेंगे, लिख देंगे वहाँ पे पनीर की फोटो खींच देंगे और लिख देंगे पनीर की सब्जी कैसे बनाएं। ऐसे अगर आप थंबनेल डाल दोगे तो कोई क्लिकबेट टाइप का नहीं, अगर आपका थंबनेल रहेगा थोड़ा क्लिकेबल नहीं रहेगा तो लोग उसके ऊपर क्लिक नहीं करेंगे। क्योंकि दोस्तों कोई भी ऑडियंस आपके वीडियो को देखता है ना, तो वीडियो देखने से पहले वो आपको थंबनेल को देखता है, थंबनेल को देख के ही आपके वीडियो के ऊपर क्लिक करता है। तो सबसे पहले आपको थंबनेल बेस्ट से बेस्ट बनाना है, आप जो वीडियो बनाते हो ना उससे भी बेस्ट आपको थंबनेल बनाना है, क्योंकि थंबनेल के ऊपर क्लिक करेगा तभी तो आपको वीडियोस को देखेगा ना। तो सबसे पहले आपको थंबनेल दिखाना पड़ता है, सबसे पहले ऑडियंस के पास थंबनेल जाएगा। जैसे कि आप मेरे इस वीडियो को अभी देख रहे हो, तो वीडियो को बाद में देख रहे हो, पहले आप मेरे इस थंबनेल को देखो, थंबनेल आपको पसंद आया तो ही आप थंबनेल के ऊपर क्लिक किए हो। तो सेम इसी प्रकार से आपको अपना थंबनेल बेस्ट से बेस्ट बनाना है। और दूसरा चीज, थंबनेल में बहुत ज़्यादा क्लिक बेट करना है। अगर आप नॉर्मली लिख दोगे कि पनीर की सब्जी बनाना सीखें तो ये हो गया नॉर्मल तरीका, लेकिन आप वहीं पे लिखते हो एक मिनट में पनीर की सब्जी बनाएं, तो ये थोड़ा हो गया क्लिक बेट तरीका तरीका। तो आप कुछ इस प्रकार से कर सकते हो ताकि ऑडियंस को थोड़ा अलग लगे, थोड़ा हटके लगे, ठीक है। तो आप समझ सकते हो, खुद से आपको दिमाग लगाना पड़ेगा आपके टॉपिक के हिसाब से, और थोड़ा बेस्ट से बेस्ट थंबनेल बनाना है, क्योंकि जितना अच्छा थंबनेल रहेगा उतना अच्छा आपका सीटीआर आएगा, ठीक है। थंबनेल अच्छा रहेगा तो ज़्यादा लोग आपके थंबनेल को देख के क्लिक करेंगे, ज़्यादा क्लिक करेंगे तो आपका सीटीआर हाई हो जाएगा, और सीटीआर हाई होता है तो क्या होता है कि YouTube आपके वीडियो का इंप्रेशन और भी ज़्यादा बढ़ा देता है। जितना ज़्यादा आपके वीडियो के ऊपर क्लिक आएगा ना, YouTube उतना ज़्यादा इंप्रेशन आपका भेजेगा, ठीक है। तो ये हो गया सीटीआर इंक्रीज करने का तरीका। आप चाहो थोड़ा क्लिकबेट टाइप का थंबनेल बनाओ या तो थोड़ा अट्रैक्टिव बनाओ, मतलब बेस्ट से बेस्ट आपको थंबनेल बनाना है ताकि ऑडियंस देख के मजबूर हो जाए आपके थंबनेल के ऊपर क्लिक करने का, ठीक है। कुछ क्लिकबेट वगैरह कर सकते हो। दोस्तों बहुत सारे लोग एक गलती करते हैं जिससे उसका ऑडियंस रिटेंशन डाउन तो होता ही है, साथ में उसका सीटीआर भी डाउन हो जाता है। क्या पता है, मान लीजिए आप कोई वीडियो को अपलोड किए, अगर मान लीजिए आपका गेमिंग का चैनल है और आपका वीडियो किसी ब्लॉगिंग वाले व्यूवर्स के पास चला जाता है तो वो आपके वीडियो को नहीं देखेगा, ठीक है। जिससे क्या होगा कि आपका सीटीआर डाउन हो जाएगा। क्योंकि मान लीजिए आपका कोई गेमिंग का चैनल है, आप गेमिंग की वीडियोस बनाते हो और अगर आपका वीडियो किसी ब्लॉगिंग वाले ऑडियंस के पास चला जाएगा तो सबसे पहले तो वो आपके वीडियो के ऊपर क्लिक ही नहीं करेगा, थंबनेल देख के छोड़ देगा, क्योंकि उसको गेमिंग में इंटरेस्ट ही नहीं है। गलत ऑडियंस के पास आपका वीडियो चला जाएगा तो वो उसके ऊपर क्लिक नहीं करेगा। ज्यादातर लोगों की यही प्रॉब्लम होती है। आप वीडियो अच्छा बनाते हो, बेस्ट वीडियो बनाते हो, चाहे आपका गेमिंग गेमिंग का चैनल है, कुकिंग का चैनल है या कोई भी चैनल है, आप बेस्ट से बेस्ट वीडियो बनाते हो, लेकिन अगर आपका वीडियो गलत ऑडियंस के पास यूट्यूब भेज देता है तो लोग उसके ऊपर क्लिक नहीं करेंगे, क्लिक नहीं करेंगे तो आपका सीटीआर डाउन हो जाएगा, ठीक है। और दूसरा रीजन क्या होता है पता है, मान लीजिए अगर 100 लोगों के पास गया, 100 में से एक दो लोग क्लिक भी कर दिए गलती से, क्लिक करने के बाद देखेगा अरे ये तो गेमिंग का वीडियो है, इसमें तो मुझे इंटरेस्ट नहीं है, तो वो छोड़ के चला जाएगा, ठीक है। तो सबसे बड़ी रीजन यही होती है कि गलत ऑडियंस के पास आपका वीडियो जाने से ही आपका सीटीआर भी डाउन होता है और ऑडियंस रिटेंशन भी डाउन होता है। क्योंकि अगर आपका कोई वीडियो गेमिंग का है और मेरे पास आ जाता है तो मुझे गेमिंग में इंटरेस्ट नहीं है, तो मैं सिंपली आपके वीडियो के ऊपर क्लिक ही नहीं करूंगा, और क्लिक नहीं करूंगा तो आपका सीटीआर डाउन हो जाएगा। और मान लीजिए अगर मैं गलती से भी आपके गेमिंग के वाले वीडियो के ऊपर क्लिक कर भी देता हूँ तो क्या होगा, मैं वीडियो के ऊपर क्लिक करूंगा तो तुरंत कट करके फिर वापस आ जाऊंगा, ठीक है। मतलब अगर आपके वीडियो गलत लोगों के पास चला गया तो पक्का आपका डाउन होने वाला है, चाहे सीटीआर डाउन हो या तो ऑडियंस रिटेंशन डाउन हो, जो डाउन हो डाउन होगा ही होगा।
अगर लोग आपके वीडियो के ऊपर क्लिक नहीं किया तो आपका सीटीआर डाउन हो जाएगा, माइनस चला जाएगा। अगर लोग आपके वीडियो के ऊपर क्लिक किए तो आपका ऑडियंस रिटेंशन डाउन हो जाएगा, क्योंकि गलत ऑडियंस के पास गया है, वो वीडियो के ऊपर क्लिक किए तो वीडियो कंप्लीट देखेंगे नहीं, ठीक है। तो देखो ऑडियंस रिटेंशन इंक्रीज करने का सिंपल प्रोसेस है कि आपको अपने वीडियो को ऑडियंस को फुल फुल दिखाना है, कंप्लीट दिखाना है। तो इसका एक ही तरीका है कि आपको अपने वीडियोस को सही ऑडियंस के पास भेजना है। आप जिस प्रकार से वीडियो बनाते हो ना, उसी प्रकार के ऑडियंस के पास भेजना है, तभी आपकी वीडियो को कंप्लीट देखेगा। क्योंकि दोस्तों मान के चलो अगर आपका गेमिंग का चैनल है, आप गेमिंग की वीडियोस बनाते हो और अगर आपका वीडियो यूट्यूब गेमिंग वाले ऑडियंस के पास भेजता है तो वो तो गेमिंग वाले वीडियो देखने में इंटरेस्ट है, वैसे में वो आपके वीडियो को कंप्लीट देखेगा, ठीक है। तो ये हो गया ऑडियंस रिटेंशन इंक्रीज करने का तरीका। आपका वीडियो अगर सही ऑडियंस के पास जाएगा तो वो पक्का आपके वीडियो को सही देखेगा, नहीं तो अगर गलत ऑडियंस के पास आपका वीडियो चला जाएगा तो वो आपके वीडियो को कंप्लीट नहीं देखेगा। लेकिन अब बात आता है कि सही ऑडियंस के पास भेजे कैसे, इसके लिए क्या करना पड़ेगा। सबसे पहले तो आपको अपने वीडियो बेस्ट से बेस्ट बनाना ही है, थोड़ा इंटरटेनमेंट टाइप का, थोड़ा बेस्ट टाइप का, मतलब आपको वीडियो अच्छा बनाना है ताकि ऑडियंस सही ऑडियंस के पास जाए भी ना तो वो वीडियो को कंप्लीट देखे। क्योंकि अगर मान लीजिए आपका सही ऑडियंस के पास चला भी जाता है और अगर आपका वीडियो अच्छा नहीं होता है, अच्छा क्वालिटी नहीं होता है, तो वीडियो को छोड़ के चला जाएगा। लेकिन अगर आपका वीडियो सही रहेगा तो वो वीडियो को पक्का देखेगा। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सिंपली जब आप वीडियो को अपलोड करोगे ना, तो अपलोड करने के बाद वीडियो जब आपका अपलोडिंग कंप्लीट हो जाएगा तो आपको सिंपली चले जाना है अपने वाईटी स्टूडियो एप्लीकेशन में, ठीक है। चलिए मैं आपको एक एक करके स्टार से बताता हूँ, ठीक है। दोस्तों सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे अपना स्क्रीन रिकॉर्डिंग को मैं ऑन कर लेता हूँ ताकि आपको बिल्कुल सही से मैं समझा पाऊंगा, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे मैं कर लेता हूँ स्क्रीन रिकॉर्डिंग को ऑन, ठीक है। अब दोस्तों मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे बगल में देखो, यहाँ पे मैं अपना वाईटी स्टूडियो को ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद दोस्तों मैं बिल्कुल ध्यान से देखना, यहाँ पे हर एक चीज बताने वाला हूँ, ठीक है। ये चैनल देखो, इस चैनल पर यहाँ पे आपको दिखाता हूँ कॉन्टेंट में आके, ठीक है। इस चैनल पर मैं ज्यादा काम नहीं करता हूँ, लेकिन फिर भी मेरे इस चैनल पर अच्छा खासा व्यूज आते हैं, पता है। देखो बेकार सा वीडियो सिर्फ मैं रिकॉर्ड करके अपलोड कर देता हूँ, फिर भी इसमें अच्छा खासा व्यूज आ जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख लो, इसमें 411 व्यूज है, इसमें दो सौ बासठ व्यूज है, इसमें 140 व्यूज है। कल अपलोड किया हूँ एक दिन पहले, यहाँ पे देखो 140 व्यूज आ चुका है। और ये मैं कहीं और से व्यूज नहीं लाया हूँ, यूट्यूब ऑटोमेटिक इसमें व्यूज देता है। क्यों पता है? क्योंकि ये वीडियो सही ऑडियंस के पास जाता है। यहाँ पे आपको दिखाता हूँ, इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों सबसे पहले आपको दिखाता हूँ इसका व्यू सोर्स कि कौन से सोर्स से व्यूज आता है, तब जाके आप वीडियो को देखना और बात को यकीन करना। देखो यहाँ पे व्यूज कहाँ से आता है, यूट्यूब रिकमेंडेशन से। और जब तक आपके वीडियो पे YouTube recommendation, YouTube browse feature, ये सब सोर्स से व्यूज नहीं आएगा ना, तब तक आपका वीडियो Viral नहीं होगा। यूट्यूब वीडियो पर व्यूज आना सबसे बड़ी बात है रिकमेंडेशन से, ठीक है। रिकमेंडेशन से आपके चैनल पर व्यूज आने लगेगा तो समझ लो आपका चैनल चल जाएगा। तो यहाँ पे इसका एक ही रीजन है कि यूट्यूब हमारे इस चैनल का वीडियो को सही ऑडियंस के पास भेजता है। इसके लिए मैं क्या करता हूँ पता है, जब मैं वीडियो को अपलोड करता हूँ, अपलोड करने के बाद यहाँ पे सिंपली वीडियो अपलोडिंग करते टाइम यहाँ पे सबसे पहले चीज तो मैं वीडियो ना ही थंबनेल लगाता हूँ, ना ही कोई ज्यादा चीज यूज करता हूँ, फिर भी वीडियो को सही लोगों के पास कैसे जाता है पता है? सिर्फ एक ही रीजन है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको आ जाना है मोर वाले ऑप्शन पे, ठीक है। इसके ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखो नीचे आप लोग क्या करते होंगे, यहाँ पे टैक्स वगैरह डालते होंगे और वीडियो को मार देते होंगे पब्लिश। लेकिन सिर्फ पब्लिश करने से कुछ नहीं होगा, जैसे तैसे ऑडियंस के पास चला जाएगा। इंप्रेशन तो यूट्यूब भेज देगा लेकिन गलत ऑडियंस के पास भेज देगा। तो सही तरीके से इंप्रेशन सही ऑडियंस के पास भेजने के लिए आपको यहाँ पे मिलता है कैटेगरी का ये वाला देखो, ठीक है। तो आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद आपका वीडियो जो भी कैटेगरी का रहेगा सिंपली आपको उस कैटेगरी के पास भेजना है। अगर आपका व्हीकल का है तो इसके पास भेजो, कॉमेडी का है तो इस पर सिलेक्ट करो, अगर एजुकेशन का है तो इसके ऊपर क्लिक करो, एंटरटेनमेंट का है तो इसके ऊपर क्लिक करो। तो सिंपली मेरे ये वीडियो का कैटेगरी क्या है, गेमिंग है, क्योंकि मैं गेम वाले वीडियो यहाँ पे प्ले करके दिखा रहा हूँ। तो सिंपली यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर रखा हूँ गेमिंग, सही कैटेगरी ये है मेरा, क्योंकि अब YouTube जो हमारे वीडियो को भेजेगा ना वो सिर्फ गेमिंग वाले ऑडियंस के पास ही भेजेगा, कोई बेकार ऑडियंस के पास नहीं भेजेगा, कोई कॉमेडियन ऑडियंस के पास नहीं भेजेगा। क्योंकि मैंने यहाँ पे कैटेगरी सेलेक्ट कर दिया हूँ गेमिंग, YouTube समझ जाएगा कि ये बंदा, इसका जो वीडियो है ये गेमिंग का वीडियो है, मतलब हमें गेमिंग वाले ऑडियंस के पास भेजना है। तो आप लोग बहुत सारे, आप में से 90% लोग क्या करते हैं कि अपने वीडियो का कैटेगरी सेलेक्ट नहीं करते हो। चैनल का तो कैटेगरी सेलेक्ट करके रख दिए हो, लेकिन चैनल का कैटेगरी सेलेक्ट करने से कुछ नहीं होगा, आपको अपने वीडियोस का कैटेगरी सेलेक्ट करना पड़ेगा। बहुत सारे लोगों के वीडियो का कैटेगरी कुछ भी नहीं रखे होंगे, नॉर्मली जब चैनल बना के छोड़ दिए होंगे और वीडियो बस डाल ही रहे होंगे। तो वैसे में अगर आपका वीडियो सही ऑडियंस के पास नहीं जाएगा तो आपका सीटीआर कैसे बढ़ेगा और आपका ऑडियंस रिटेंशन कैसे बढ़ेगा। तो बस आप अपने वीडियो को सही ऑडियंस के पास भेजो, डेफिनेटली आपके वीडियो को लोग कंप्लीट देखेंगे, जिससे आपका ऑडियंस रिटेंशन बढ़ेगा और दूसरा उसमें ज्यादा से ज्यादा क्लिक आएंगे, क्योंकि जिस प्रकार से वीडियो रहेगा उसी प्रकार के ऑडियंस के पास जाएगा तो क्लिक तो आएगा ही, ठीक है। तो ये सब कुछ मेथड था जिसको यूज करके आप बहुत ही तेजी से अपने सीटीआर और ऑडियंस रिटेंशन दोनों को मेंटेन कर सकते हो और इससे आपका व्यूज भी बहुत ही अच्छा खासा इंक्रीज होगा और आपका चैनल बहुत जल्दी ग्रो हो जाएगा। तो दोस्तों ये मेथड को अपना के आप अपने चैनल को बूस्ट कर सकते हो। बाकी अगर अभी तक आपके चैनल पर 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट नहीं हुए तो ये वाले वीडियो को देखो, इसमें बहुत ही जबरदस्त ट्रिक बताया हूँ जिससे आप बहुत ही तेजी से 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट कर सकते हो। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। चलिए मिलते हैं कोई नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।